Hello, now let's start lesson number thirty the calendar and the clock. Year में कितने मंथ्स होते हैं? ट्वेल्व मंथ्स यहाँ पे सारे मंथ्स लिखे हुए एक बार उसका रिवीजन कर लेते हैं, ठीक है? J A N U A R Y January F E B R U A R Y February M A R C H March A P R I L April M A Y May J U N E June J U L Y July A U G U S T August S E P T E M B E R September O C T O B E R October N O V E M B E R November D E C E M B E R December. ठीक है? अब आप सोचो कि कितने मंथ्स होते हैं तो उसके लिए एक हमारे बुक में राइम दी हुई है, याद है? देखो मैंने यहाँ पे लिखी हुई है thirty days in September April June and November यानी सितंबर सितंबर अप्रैल जून एंड नवंबर में थर्टी डेज होते हैं। Thirty days in September April June and November. All the rest have thirty one excepting February alone. यानी बाकी सारे डेज में, बाकी सारे मंथ्स में थर्टी वन डेज होते हैं फेब्रुआरी के अलावा। फेब्रुआरी के बारे में क्या है? This has thirty eight days clear and twenty nine in each leap year. यानी कि फेब्रुआरी में ट्वेंटी एट डेज होते हैं, लेकिन ईच लीप ईयर में ट्वेंटी नाइन डेज होते हैं। अभी लीप ईयर क्या है? लीप ईयर वो है जो a year is divisible by four. अभी आपको डिविजिबल तो पता नहीं होगा, तो यानी लीप ईयर वो है जो हर चार साल में आता है, ठीक है। हम्म। अभी जनवरी ईयर का फर्स्ट मंथ है। January is the first month, February is the second month, March is the third month, April is the fourth month, May is fifth month, June is sixth month, July is seventh month, August is eighth month, September is ninth month, October is tenth month, November is eleventh month and December is the twelfth month of the year. ठीक है? अभी आप एक चीज़ देखिए कि लीप ईयर कैसे काउंट करते हैं। हर चार साल बाद लीप ईयर आता है। अगर 2020 अभी जो चल रहा है, वहाँ पे फेब्रुआरी में आप जाओ, देखो कैलेंडर में क्या है, 29 डेज है। यानी कि हम थोड़ा मैथ्स देख लेते हैं। यहाँ पे 2020 को फोर से डिवाइड कर दे। आपको ये नहीं आएगा, लेकिन अभी मैं देख दिखा रही हूँ, वो देख लीजिए। ये 2020 को मैं फाइव फोर से डिवाइड कर रही हूँ, तो ये ज़ीरो ज़ीरो ये है रिमाइंडर। अगर यहाँ पे रिमाइंडर ज़ीरो ज़ीरो आता है ईयर को फोर से डिवाइड करने पर, तो उसे लीप ईयर बोलते हैं। यानी 2020 is a leap year. अभी देखो 2022 उसको फोर से डिवाइड करें तो यहाँ पे रिमाइंडर टू आता है, यानी ज़ीरो के अलावा कोई भी और हो तो वो लीप ईयर नहीं कंसिडर करते। और 2022 is not a leap year, और उसके उस टाइम वहाँ पे हमें 28 डेज हो गए फेब्रुआरी में, और अभी यहाँ पे हमारे 2020 चल रहा है तो उस टाइम हमारे कैलेंडर में फेब्रुआरी में 29 डेज हो गए। सही है कि नहीं? आपने देखा कैलेंडर में? वेरी गुड। अभी सोचो, अभी 2020 है, ये लीप ईयर है, तो अभी नेक्स्ट लीप ईयर कभी आएगा? फोर मंथ्स, फोर ईयर के बाद, यानी twenty, twenty twenty, twenty twenty one, twenty twenty two, twenty twenty three and next leap year होगा ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में। ठीक है? हम्म, यानी अभी ट्वेंटी ट्वेंटी में ट्वेंटी नाइन डेज है, तो अभी नेक्स्ट ट्वेंटी नाइन डेज फरवरी में कब ईयर में हो गए? ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में। Now let's some seasons, winter, summer and monsoon. अब जनरली हम विंटर कभी स्टार्ट होता है, पता है किसी को? नहीं, मैं बताती हूँ, चलो। Winter, winter November, December and January February में ये पूरे बारह मंथ्स हमारे फोर फोर मंथ्स के गैप में डिवाइड किए हुए हैं। यानी नवंबर से सर्दी शुरू होगी, दिसंबर में भी होगी विंटर, फिर जनवरी में भी विंटर होगी और फेब्रुआरी तक विंटर रहेगी। ठीक है? अभी समर कब होगी? मार्च से स्टार्ट हो जाती है ना गर्मी। अभी कौन सा महीना चल रहा है? अप्रैल। तो अप्रैल में भी बहुत सारी गर्मी है, अभी लग रही है ना आपको? और ये समर कब तक चलेगा? जून तक। यानी मार्च, अप्रैल, मई एंड जून, वो सारे टाइम समर की सीजन रहती है। और मानसून कब स्टार्ट होती है? जुलाई। जुलाई, अगस्त, सितंबर एंड अक्टूबर। देखा सारे बारह मंथ्स कवर हो गए फोर फोर मंथ्स के गैप में, ठीक है? जैसे कि विंटर सीजन कब आती है? नवंबर, दिसंबर एंड जनवरी, फरवरी में विंटर रहती है। समर कब होता है? मार्च, अप्रैल, मई एंड जून में। और मानसून कब होता है? जुलाई, अगस्त, सितंबर एंड अक्टूबर में। हम्म ओके। नाउ हम एक्सरसाइज सॉल्व कर रहे हैं इस चैप्टर की। Lesson page number 81, exercise A1. Write true or false in the following boxes. There are 11 months in a year. हमने अभी पढ़ा कितने मंथ्स होते हैं? 12 मंथ्स। तो ये वाला क्या है? फॉल्स है ना। अभी second one, July has 31 days. अभी एक चीज, ये राइम्स अगर आपको याद नहीं रखनी तो एक और चीज है जिससे हम पता चल सकते हैं कि मंथ में कौन से कितने डेज होते हैं, वो आपको पता है ना, ये हमने स्कूल में किया था। यहाँ पे जनवरी में थर्टी वन, फरवरी में ट्वेंटी या ट्वेंटी नाइन, मार्च में थर्टी वन, अप्रैल में थर्टी, मई में थर्टी वन, जून में थर्टी, जुलाई में थर्टी वन, फिर वापस यहाँ से अगस्त में थर्टी वन, सितंबर में थर्टी, अक्टूबर में थर्टी वन, नवंबर में थर्टी एंड दिसंबर में थर्टी वन, है ना। अब देखो July has thirty one days, तो यहाँ पे हमारा क्या आया था? जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई। जुलाई यानी ये ऊपर वाला है तो यहाँ पे थर्टी वन डेज यानी ट्रू है। October is the ninth month of the year. यहाँ पे देखो अक्टूबर कौन सा मंथ है? टेंथ मंथ, और यहाँ पे दिखा है नाइन्थ मंथ, यानी ये फॉल्स है। May comes after April. मई कभी आता है अप्रैल के बाद में, ये सही है या गलत? सही है। February has twenty nine days in a leap year. अभी हमने पढ़ा फेब्रुआरी में ट्वेंटी नाइन डेज होता है कभी लीप ईयर में, यानी ये ट्रू है, ठीक है।
अभी याद रहेगा ना आपको? ठीक है, चलो।